Hello dear student, welcome back. इस वीडियो में आपको पढ़ाने वाला हूं परमार वंश का संपूर्ण इतिहास। वैसे तो परमार वंश में 25-26 राजा हुए, परंतु इस वीडियो में मैं प्रमुख राजाओं का इतिहास पढ़ाने वाला हूं। और अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो link description box, comment box या फिर Telegram चैनल पर चले जाओ तो वहां पर आपको मिल जाएगी, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं परमार वंश का इतिहास। यह है सूचना, तो इसे आप जरूर पढ़ें। परमार वंश का परिचय। तो सबसे पहले बात करते हैं परमार वंश के परिचय की। परमार वंश की उत्पत्ति के बारे में अनेक मत हैं। कुछ इतिहासकार उन्हें अग्निवंशीय मानते हैं और कुछ इतिहासकार उन्हें प्राचीन क्षत्रियों की संतान मानते हैं। लेकिन अहमदाबाद में मिले परमार राजाओं के अभिलेख में उन्हें राष्ट्रकूट राजाओं का सामंत बताया गया है। परमार वंश को पवार या पंवार वंश भी कहा जाता है और इस वंश की स्थापना उपेंद्र कृष्णराज के द्वारा संभवतः 800 ईस्वी के आसपास में की गई थी। चलिए तो मैं आपको थोड़ा यहाँ पर समझा देता हूँ। देखिए, परमार वंश की उत्पत्ति के बारे में बहुत सारे मत हैं। कुछ इतिहासकार इन्हें अग्निवंशीय मानते हैं तो कुछ इतिहासकार इन्हें प्राचीन क्षत्रियों की संतान मानते हैं। लेकिन अहमदाबाद में मिले एक परमार राजाओं के अभिलेख में उन्हें राष्ट्रकूट राजाओं का सामंत बताया गया है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। और परमार वंश को पवार या पंवार वंश भी कभी-कभी इतिहासकारों ने लिखा हुआ है। इस वंश की स्थापना उपेंद्र कृष्णराज के द्वारा संभवतः 800 ईस्वी के आसपास, ये संभवतः क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि कुछ इतिहासकारों ने 790 ईस्वी लिखा है तो कुछ इतिहासकारों ने 810 ईस्वी लिखा हुआ है, तो इसीलिए 800 ईस्वी के आसपास इस वंश की स्थापना की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? उपेंद्र कृष्णराज के द्वारा की गई थी। देखिए, कभी-कभी इतिहासकार इनका जो नाम है कृष्णराज, तो ये लिखते नहीं है, केवल उपेंद्र नाम लिखते हैं इनका। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है जितना ये हाईलाइट किया हुआ है। परमार वंश के ऐतिहासिक स्रोत। तो अब बात करते हैं ऐतिहासिक स्रोतों पर। इसका मतलब है कि परमार वंश का जो हम इतिहास पढ़ते हैं तो उसकी जानकारी हमें कैसे प्राप्त होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं अभिलेखों की। अहमदाबाद का अभिलेख जिसमें परमार वंश की उत्पत्ति के बारे में बताया गया है। उज्जैन का अभिलेख, उज्जैन दानपत्र लेख, उदयपुर अभिलेख। तो आपको ये याद रखना है, देखिए उज्जैन तो मध्य प्रदेश में है, अहमदाबाद गुजरात में है और उदयपुर राजस्थान में है। तो यहाँ से इनके अभिलेख प्राप्त हुए हैं, यानी कि परमार राजाओं के। तो इन अभिलेखों के माध्यम से परमार वंश का इतिहास आप जान सकते हो। तो ये जितना मैंने हाईलाइट किया हुआ है, बस इनको आपको याद रखना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। साहित्य, तो अब बात करते हैं साहित्य की। देखिए परमार वंश का इतिहास साहित्य में भी मिलता है। साहित्य की अगर बात करें तो प्रबंध चिंतामणि ग्रंथ, प्रबंध चिंतामणि ग्रंथ इसकी रचना चौदहवीं शताब्दी में मेरुतुंग के द्वारा संस्कृत भाषा में की गई थी। तो इसमें भी परमार राजाओं का इतिहास मिलता है। नव सहसांक चरित ग्रंथ, इसकी रचना पदमगुप्त के द्वारा संस्कृत भाषा में की गई थी और ये पदमगुप्त राजा मुंज के दरबारी कवि थे। भोज प्रबंध, देखिए भोज प्रबंध ग्रंथ की रचना वल्लाल मिश्र के द्वारा की गई थी संस्कृत भाषा में। तिलक मंजरी ग्रंथ, तो इसमें भी परमार वंश का इतिहास मिलता है और इसकी जो रचना है वो धनपाल के द्वारा की गई थी। अलवर्नी और फरिश्ता के लेख, अलवर्नी कौन थे? अलवर्नी का वास्तविक नाम अबू रेहान था और ये महमूद गजनवी के साथ भारत आए थे और इनकी जो किताब है उसका नाम है तहकीक ए हिंद, जिसमें भारत की जानकारी बहुत अच्छे से मिलती है, यानी कि भारतीय इतिहास की जानकारी बहुत अच्छे से मिलती है। फरिश्ता, फरिश्ता एक इतिहासकार थे, इनके लेख भी भारतीय इतिहास को जानने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये जितना मैंने ये हाईलाइट किया हुआ है, बस आपको इतना ही याद रखना है। उपेंद्र कृष्णराज, तो इनके बारे में पढ़ते हैं। उपेंद्र कृष्णराज को ही परमार वंश का संस्थापक माना जाता है। आपको ये याद रखना है कि संस्थापक किसको माना जाता है परमार वंश का? उपेंद्र कृष्णराज को माना जाता है। उपेंद्र कृष्णराज का शासनकाल संभवतः 800 से 818 ईस्वी के मध्य में था। देखिए ये संभवतः शासनकाल है, किसी भी राजा के निश्चित शासनकाल नहीं है। इतिहासकारों में आपस में बहुत मतभेद हैं, तो इसलिए आपको ये याद रखना है कि ये संभवतः शासनकाल है। उपेंद्र कृष्णराज स्वतंत्र राजा नहीं थे, बल्कि राष्ट्रकूट राजा ध्रुव और गोविंद तृतीय के सामंत थे। आपको ये याद रखना है कि उपेंद्र कृष्णराज जो राजा थे परमार वंश के, जिन्हें पहला राजा माना जाता है, वो स्वतंत्र राजा नहीं थे, बल्कि राष्ट्रकूट राजा ध्रुव और फिर गोविंद तृतीय के सामंत थे ये। उपेंद्र कृष्णराज ने अपनी राजधानी Dhar में बनाई थी। Dhar आधुनिक मध्य प्रदेश में है।
उपेंद्र कृष्णराज के बाद वैरी सिंह प्रथम, जिनका शासनकाल 818 से 843 ईस्वी के मध्य में था। वैरी सिंह प्रथम के बाद सीयक प्रथम राजा बने और जिनका शासनकाल 843 से आठ सौ तिरानवे ईस्वी के मध्य में था। सीयक प्रथम के बाद वाकपति राजा हुए और वाकपति का शासनकाल आठ सौ तिरानवे से 918 ईस्वी के मध्य में था। फिर बने राजा वैरी सिंह द्वितीय, जिनका शासनकाल 918 से 948 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा बने सीयक द्वितीय, जिन्हें कुछ इतिहासकारों ने हर्ष सिंह भी लिखा हुआ है। इनका शासनकाल था 948 से 974 ईस्वी के मध्य में था। ये इतने राजा हुए, लेकिन इनके शासनकाल के बारे में कोई भी स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है, तो इसीलिए मैंने इनके बारे में ज़्यादा कुछ लिखा नहीं है, बस इनके नाम लिखे हैं और इनका शासनकाल लिखा हुआ है। वाकपति राज मुंज, तो अब इनके बारे में पढ़ते हैं। वाकपति राज मुंज सीयक द्वितीय के दत्तक पुत्र तथा उत्तराधिकारी थे। वाकपति राज मुंज का शासनकाल 974 से नौ सौ पंचानवे ईस्वी के मध्य में था। ये भी संभवतः शासनकाल है, निश्चित शासनकाल नहीं है। वाकपति राज मुंज ने उत्पल राज, श्रीवल्लभ और अमोघ वर्ष की उपाधियां धारण की थीं। वाकपति राज मुंज के दरबार में पदम गुप्त, धनंजय, हलायुध, अमित गति आदि विद्वान रहते थे। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि पदम गुप्त किसके दरबार में रहते थे? वाकपति मुंज के दरबार में रहते थे और पदम गुप्त ने ही नव सहसांक चरित ग्रंथ की रचना की थी। आपको ये यहाँ पे याद रखना है। वाकपति राज मुंज ने उत्पल राज, श्रीवल्लभ और अमोघ वर्ष की उपाधियां धारण की थी। वाकपति राज मुंज ने Dhar के पास एक मुंज सागर झील का निर्माण करवाया था। तो इसके बारे में अब तक बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप याद रखें। यहाँ पे उज्जैन लेख के अनुसार वाकपति राज मुंज ने हूण राजाओं को पराजित किया था। उदयपुर लेख के अनुसार वाकपति राज मुंज ने कलचूरी वंश की राजधानी त्रिपुरी, त्रिपुरी आधुनिक मध्य प्रदेश के जबलपुर के पास है, तो त्रिपुरी पर अधिकार कर लिया था। किसने कर लिया था? वाकपति राज मुंज ने कर लिया था। और इसकी जानकारी कहाँ मिलती है? उदयपुर लेख में मिलती है। तो ये आपको यहाँ पे जितना हाईलाइट किया हुआ है यही याद रखना है।
प्रबंध चिंतामणि ग्रंथ के अनुसार वाकपति राज मुंज ने चालुक्य राजा तैलप को छह बार पराजित किया था, परंतु सातवीं बार में वाकपति राज मुंज तैलप से हार गए और उन्हें मार दिया गया था। तो इसकी जानकारी कहाँ मिलती है? प्रबंध चिंतामणि ग्रंथ में मिलती है। आपको ये याद रखना है, प्रबंध चिंतामणि ग्रंथ किसका ग्रंथ है? मैरुतुंग का ग्रंथ है और संस्कृत भाषा में से लिखा गया था। वाकपति राज मुंज के बाद उनका भाई सिंधुराज राजा बना, जिसने नौ सौ पंचानवे से 1010 ईस्वी के मध्य में शासन किया था, लेकिन ये संभवतः शासनकाल है, निश्चित शासनकाल नहीं है। राजा भोज प्रथम का इतिहास, तो अब इनके बारे में पढ़ते हैं। राजा भोज का शासनकाल संभवतः 1010 से 1055 ईस्वी के मध्य में था। कुछ इतिहासकार 1000 से 1060 ईस्वी के मध्य में लिखते हैं, तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है। लेकिन कुछ इतिहासकार अलग लिखते हैं। दो तीन शासनकाल इनके मुझे मिले, तो इसीलिए यहाँ पर संभवतः लिखा हुआ है कि संभवतः इनका शासनकाल 1010 से 1055 ईस्वी के मध्य में था। राजा भोज को अभिलेखों में कविराज कहा गया है, क्योंकि इनके शासनकाल में 23 ग्रंथों की रचना हुई थी, जिसमें सरस्वती कंठाभरण, चंपू रामायण, प्राकृत व्याकरण, पतंजलि योग सूत्रवृत्ति जैसे ग्रंथों को प्रमुख माना जाता है। तो जितना ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है, बस आपको इतना ही याद रखना है। राजा भोज को परमार वंश का सबसे शक्तिशाली तथा महान राजा माना जाता है। ये बात आपको यहाँ पे याद रखनी चाहिए कि सबसे शक्तिशाली राजा अगर परमार वंश में किसी को माना जाता है तो वो राजा भोज को माना जाता है। शाकंभरी के चौहान राजा संभवतः राजा भोज के अधीन अपना शासन चलाते थे। देखिए यहाँ पर संभवतः लिखा है, लेकिन कुछ इतिहासकार इसको मानते हैं और कुछ इतिहासकार नहीं मानते हैं, लेकिन ज़्यादातर इतिहासकार इस बात का समर्थन करते हैं कि शाकंभरी के जो चौहान राजा थे वो राजा भोज के अधीन अपना शासन करते थे। 1042 ईस्वी में चालुक्य राजा सोमेश्वर प्रथम ने राजा भोज की राजधानी Dhar, उज्जैन और मांडू में खूब लूटपाट मचाई थी। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर Dhar, उज्जैन और मांडू, ये मालवा, मालवा कहने का मतलब है कि मालवा एक प्रदेश का नाम था और जिसके राजा थे राजा भोज। तो मालवा के ये तीन प्रसिद्ध स्थान थे, Dhar, उज्जैन और मांडू। तो तीनों जगह पर लूटपाट की थी किसने? चालुक्य राजा सोमेश्वर प्रथम ने। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है।
राजा भोज ने अपनी राजधानी Dhar में एक भोजशाला नाम का संस्कृत विद्यालय बनवाया था। देखो, यहाँ पर कहने का मतलब है कि राजा भोज ने अपनी राजधानी Dhar में Dhar में एक विद्यालय बनवाया था जिसका नाम था भोजशाला। तो ये आपको यहाँ पर जितना ये मैंने हाईलाइट किया है, बस आपको इतना ही याद रखना है। राजा भोज शैव धर्म के अनुयायी थे, परंतु कुछ इतिहासकार उन्हें जैन धर्म से संबंधित मानते हैं। ये बात तो सही है कि राजा भोज शैव धर्म के अनुयायी थे, लेकिन अन्य धर्मों के प्रति भी वो सहिष्णु थे, इसीलिए इतिहासकारों ने उन्हें जैन धर्म से संबंधित भी बताया हुआ है। उदयपुर लेख के अनुसार राजा भोज ने कई मंदिरों का निर्माण करवाया था। राजा भोज के द्वारा भोपाल के पास भोजपुर नामक नगर को बसाया गया था। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको ये याद रखना है। यहाँ पे कुछ इतिहासकारों के अनुसार राजा भोज ने कई ग्रंथों की रचना की थी, जिसमें समरांगण सूत्रधार ग्रंथ सबसे प्रसिद्ध था। देखिए, इस बात की जानकारी है, कुछ इतिहासकार देते हैं कि उन्होंने कई ग्रंथों की रचना की थी, जिसमें एक सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है जिसका नाम है समरांगण सूत्रधार। तो इसकी रचना किसने की थी? राजा भोज ने की थी, लेकिन कुछ इतिहासकार इसको नहीं मानते हैं। तो आपको यहाँ पे जितना ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है, बस इतना याद रखना है। राजा भोज के बाद परमार वंश में कई राजा हुए, परंतु उनका वास्तविक इतिहास नहीं मिलता है। जैसे जयसिंह प्रथम, जिनका शासनकाल 1055 से 1060 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए उदयादित्य, जिनका शासनकाल 1060 से 1087 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए लक्ष्मण देव, जिनका शासनकाल 1087 से एक ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए नरवर्मन, जिनका शासनकाल एक से 1134 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए यशोवर्मन, जिनका शासनकाल 1134 से 1142 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए जयवर्मन प्रथम, जिनका शासनकाल 1142 से 1160 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए विंध्यवर्मन, जिनका शासनकाल 1160 से ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी के मध्य में था। और फिर राजा हुए सुभात वर्मन, जिनका शासनकाल ग्यारह सौ तिरानवे से 1210 ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए अर्जुन वर्मन प्रथम, जिनका शासनकाल 1210 से 1218 ईस्वी के मध्य में था। अभी और राजा हैं आगे, चलिए उनके बारे में भी बताता हूँ।
देवपाल, जिनका शासनकाल 1218 से बारह ईस्वी के मध्य में था। फिर जैतुगी देव, जिनका शासनकाल बारह से बारह ईस्वी के मध्य में था। जयवर्मन द्वितीय, जिनका शासनकाल बारह से बारह ईस्वी के मध्य में था। जयसिंह द्वितीय, जिनका शासनकाल बारह से बारह ईस्वी के मध्य में था। अर्जुन वर्मन द्वितीय, जिनका शासनकाल बारह से बारह ईस्वी के मध्य में था। फिर भोज द्वितीय राजा हुए, जिनका शासनकाल बारह से बारह सौ पंचानवे ईस्वी के मध्य में था। फिर राजा हुए महलक देव, जिनका शासनकाल बारह सौ पंचानवे से तेरह सौ पाँच ईस्वी के मध्य में था। और फिर अंत में राजा हुए संजीव सिंह परमार, जिनका शासनकाल 1305 से 1327 ईस्वी के मध्य में था। तो इतने सारे राजा हुए राजा भोज के बाद, लेकिन इनमें से न तो कोई शक्तिशाली हुआ और न ही किसी भी राजा का वास्तविक इतिहास मिलता है। देखिए, इतिहास कई तरह के होते हैं। कुछ इतिहास ऐसे होते हैं जो तथ्य और सबूतों पर आधारित होते हैं, कुछ इतिहासकार केवल कहानियों पर आधारित होते हैं। मैं यहाँ पर आपको जो इतिहास पढ़ा रहा हूँ वो प्रतियोगी परीक्षा के लिए पढ़ा रहा हूँ, इसलिए जो कहानियों वाला इतिहास है वो मैंने नहीं लिखा हुआ है। यहाँ पर केवल मैंने वही इतिहास लिखा है जो ज़्यादातर प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। संजीव सिंह परमार को अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति आइन उल मुल्क ने पराजित करके संपूर्ण मालवा को दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बना लिया था। आपको ये याद रखना है कि संजीव सिंह परमार को किसने पराजित किया था? अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति आइन उल मुल्क ने पराजित करके संपूर्ण मालवा को दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बना लिया था। कुछ इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि महलक देव इसके अंतिम राजा थे। परमार वंश के अंतिम राजा कौन थे? महलक देव थे। लेकिन वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो संजीव सिंह परमार परमार वंश के अंतिम राजा थे। तो आपको ये जितना हाईलाइट किया हुआ है आपको ये याद रखना है। और अगर आपको ये वीडियो समझ में ना आया हो तो आप दोबारा तिबारा जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं। और अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो link description box, comment box या फिर Telegram चैनल पर चले जाओ तो वहां पे आपको मिल जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो।